नमस्कार, स्वागत है आपका NewsinMirror में और मैं हूं आपके साथ निशात्री। एक बड़ी अपडेट आपको बताने जा रही हूं। आपको याद होगा कि दो से तीन दिन पहले गुजरात का एक चालसाज जो कि कश्मीर में आया था और तमाम security के लिहाज से देखा जाए तो तमाम वो जेड security की अगर बात करें, बुलेट प्रूफ गाड़ी की अगर बात करते हैं, पांच सितारा होटल में रहना, पीना, खाना, घूमना और हाला तक की आपको ये भी बता दें कि वो मीटिंग्स भी अटेंड करना जो कि ऑफिसर्स अटेंड करते हैं। गुजरात का किरण पाटिल जो है इस समय चौदह दिन की रिमांड पर है, लेकिन इस पर ADGP Vijay Kumar की एक बड़ी स्टेटमेंट आई है। उन्होंने कहा है कि उन सब लोगों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी जो इसमें शामिल हैं। आपको बता दूं कि गुजरात का ये चालसाज ये बता रहा था कि वो पीएमओ ऑफिस का एक बड़ा अधिकारी है और यहाँ पर जो है वो कश्मीर में जो है वो इस समय जो है कुछ समय के लिए वो यहाँ बिताने आया है। आपको बता दें कि फेब की माह की बात करते हैं तो दो बार जो है वो कश्मीर में विजिट कर चुका है। एक तो फेब के पहले जो है माह में आया था जब उसने यहाँ पर दस दिन के लिए रहा, पूरे तमाम जो फैसिलिटीज ली और उसके बाद एक बार फिर से जो है वो कश्मीर में आया और तमाम फैसिलिटीज जो है उसने ली। लेकिन आपको बता दूं कि वो एक fake person था, वो एक चालसाज था, वो कोई भी पीएमओ ऑफिस से बड़ा अधिकारी ना था और ना ही उसके कोई राजनीतिक संबंध थे। यानी वो एक चालसाज जो है वो किसी कड़ी जो है जिस तरह से आपको बता सकते हैं कि किसी तरीके की जो फेक चीज जिस तरीके से उसने पूरा अपना बहरूपिया बनाया था, वो कुछ बड़े इनपुट्स जो है वो यहाँ पे लेने आया था, किसी साजिश के तहत वो यहाँ पर आया था। हालांकि वो एक चालसाज था, लेकिन कहीं ना कहीं इस पर बड़ी चूक जो है वो हमारे पुलिस डिपार्टमेंट की तरफ से हुई है। इस पर ADGP kashmir Vijay Kumar का कहना है कि कहीं ना कहीं जो security को देखा जाए तो हमारी कश्मीर में हमारी इंटेलिजेंस इतनी ज्यादा जो है, हमारी एजेंसीज इतनी ज्यादा अलर्ट रहती हैं, तो इन सबके बीच में किस तरीके का ये जो है हो गया, यानी किस तरीके से वो इतनी अलर्ट नहीं थी कि एक चालसाज को पूरी security दे दी। सोशल मीडिया पर अगर आप उस चालसाज किरण पाटिल की वीडियोस देखेंगे तो पीछे जेड security के साथ तमाम उसके साथ अधिकारी जो है वो लगाए गए थे, और क्योंकि उसने ये कहा था कि वो पीएमओ ऑफिस से है। आपको ये भी बता दूं कि बुलेट प्रूफ गाड़ी तक उसको दी गई थी जिसमें उसने पूरा कश्मीर घूमा, पूरे सेंसिटिव एरियाज में उसने घूमे, बर्फ के मजे लिए, फाइव स्टार होटल में वो रहा। तो इस पर बड़ी एक सुरक्षा की चूक मानी जा रही है। इस पर साफ तौर पर ADGP kashmir का कहना है कि हम किसी के बोलने पर सुरक्षा मुहैया नहीं करवाते हैं, हमारे पास तमाम तरीके के डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो होने चाहिए, यानी एक आदेश जो है वो होना चाहिए जिस आदेश पर जो है वो कश्मीर की पुलिस जो है वो सुरक्षा जो है वो मुहैया करवाती है। तो काफी ज्यादा इस पर जो है आ, सवाल उठ रहे हैं, आखिर पुलिस पर भी सवाल उठ रहे हैं कि कैसे एक चालसाज को वो नहीं पहचान पाई और किस तरीके से जो है उसको security जो है वो इतनी ज्यादा दे दी। आपको ये भी बता दूं कि उन्होंने कहा है कि इसमें जो जो भी इन्वॉल्व होगा उन सब पर जो है वो कार्रवाई होगी और कार्रवाई होना जरूरी है। और आपको ये भी बता दूं, उन्होंने ये भी कहा है कि मौजूदा समय में जो चूक हुई है इस पर पूरी जांच भी चल रही है और इसमें शामिल जो अधिकारी हैं उनके खिलाफ भी बड़ी से बड़ी कार्रवाई होगी। और उन्होंने ये भी कहा है कि जो field officer है उसकी बड़ी गलती इसमें हो सकती है कि field officer ने पूरी तरीके से चीजें क्यों नहीं जांची कि इस तरीके से कोई पर्सन आ रहा है, क्या उसके पास कोई ऑर्डर कॉपी है या नहीं है, किस तरीके से उसको उसके कहने पर जो है वो सारी security करवाई। आपको बता दूं कि जम्मू कश्मीर पुलिस ने गुजरात पुलिस के साथ भी संपर्क साधा है ताकि तमाम जानकारी वहां से भी ले सके कि ये चालसाज का पहले भी कोई इस तरीके से क्राइम या फिर किसी तरीके से किसी भी मामले में जो है इसका रिकॉर्ड तो नहीं है। ये सारी चीजें जो है वो की जा रही हैं। आपको बताते चलें कि ये चालसाज को 14 दिन की रिमांड पर रखा गया है और जिस 5 स्टार होटल से इसको पकड़ा गया है इसके साथ 3 और लोगों को भी गिरफ्तार किया गया है। फिलहाल जांच पूरे तरीके से चल रही है, तमाम चीजें और तमाम पहलू जो है वो पुलिस से खंगालने की कोशिश की जा रही है कि किस मंशा से ये व्यक्ति यहाँ आया था, क्या इसका कोई बड़ा टारगेट था यहाँ पे आने का, क्योंकि 2 बार ये कश्मीर में आ चुका है तो कहीं ना कहीं इसके अंदर जो है वो बहुत सारी जो बातें हैं वो छुपी हो सकती हैं। वो फिलहाल पुलिस जो है पूरी तरीके से खंगालने की कोशिश कर रही है कि आखिर क्या बड़ी वजह है, किस वजह से यहाँ पर ये आया था। फिलहाल तक के लिए आपको बता दूं कि पुलिस की तरफ से जो लापरवाही हुई है उन सब पर जो है वो बड़ी कार्रवाई इस समय हो रही है। और फिलहाल श्रीनगर पुलिस की बात माने तो पूरी तरीके से उस पर कार्रवाई भी हो रही है, रिमांड पर रखा गया है। आने वाले समय में क्या कुछ निकल के आता है वो आप तक जरूर पहुंचाएंगे। फिलहाल तक के लिए एक बड़ी चूक जो है वो सुरक्षा के लहजे से मानी जा रही है। फिलहाल तक के लिए मुझे दीजिए इस अपडेट से इजाजत। नमस्कार।